हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel MassiveSkill Mechanical पर स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों से top 25 important ic engine यानी कि internal combustion engine के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन और उनके आंसर डिस्कस करूंगा। ये हमारे जो NMDC का जो मॉडल पेपर हम डिस्कस कर रहे हैं उसका ये पार्ट सिक्स है, यानी कि इससे पहले इसी टॉपिक पे मॉडल पेपर पे पुराने पाँच वीडियो आ चुके हैं, तो आप उनको जाके प्लीज़ देख लीजिए, ठीक है। फिर ये जो अगर आप NMDC का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। और अगर आपको इस वीडियो का फ्री पीडीएफ चाहिए, यानी कि फ्री में, क्योंकि मैं जैसे ही वीडियो अपलोड करता हूँ आपके तुरंत कमेंट आने लगते हैं कि सर पीडीएफ कहाँ है, पीडीएफ कहाँ है, तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ही नीचे में जाएंगे तो आपको एक टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिलेगा, वहाँ से आप टेलीग्राम ग्रुप में जा करके आप हमारे ग्रुप को ज्वाइन करके वहाँ से आप फ्री में पीडीएफ ले सकते हैं, ठीक है। चलिए फिर क्वेश्चन पर शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है कि to prevent blockage of the nozzle by the dust particles the gasoline is filtered by installing a choke, fuel strainer, nozzle या none of the mention at the inlet of the float chamber. मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो में जो आपको क्वेश्चन मिलेंगे ic engine के वो काफ़ी टफ लेवल पे रहेंगे, तो इसको आराम से देखिएगा, ठीक है, और समझने की कोशिश करिएगा, सबसे इंपॉर्टेंट बात, ठीक है। तो क्या बोल रहा है कि to prevent blockage of the nozzle, यानी कि अगर जो नोजल के अंदर में जब फ्यूल जाता है, अगर वो ब्लॉक हो जाता है, वो किसकी वजह से ब्लॉक हो सकता है, डस्ट पार्टिकल की वजह से, तो उसको फिल्टर करना पड़ता है, गैसोलीन को या पेट्रोल को फिल्टर करने की ज़रूरत होती है। तो वो फिल्टर किससे करते हैं, तो वो फिल्टर करते हैं स्ट्रेनर से, जिसे हम फ्यूल स्ट्रेनर भी बोलते हैं। फ्यूल स्ट्रेनर जो बाहर से जो देखेंगे तो ये कुछ इस तरह रहता है और इसके अंदर में ये मेटल रहता है, ठीक है। ये क्या होता है, एक जाली रहता है। स्ट्रेनर मतलब क्या होता है, ऐसा रहता है स्ट्रेनर, ठीक है, ऐसा जाली रहता है, ठीक है। ये जाली से क्या होता है कि फ्यूल जब पास होता है ना, तो फ्यूल पास होने के बाद में जो जो डस्ट पार्टिकल्स या जो कुछ कचरा रहता है वो कचरा बाहर में ही रुक जाता है और फ्यूल जो है, प्योर फ्यूल जो है वो आगे की ओर जाता है, ठीक है। तो एक इनलेट रहता है, एक आउटलेट रहता है। I hope कि आप फ्यूल स्ट्रेनर को अच्छी तरह से समझ गए होंगे। अगले क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है कि the strainer consist of, यानी कि स्ट्रेनर में क्या क्या पार्ट्स होते हैं। फाइन वायर मेश होता है, देखिए ये जो दिख रहा है आपको ये वायर मेश ही है, फाइन वायर मेश बिल्कुल होता है। कोन शेप्ड फिल्टरिंग डिवाइस, ये जो शेप है ये आपका कोन शेप्ड है, ठीक है, ये कोन शेप्ड फिल्टरिंग डिवाइस है, बिल्कुल सही है। Cylindrical shaped filtering device, cylindrical shape कौन सा है, यहाँ पे जो है वो सिलेंड्रिकल शेप्ड है, यहाँ पे जो है वो कोनिकल शेप्ड है। तो ऑप्शन नंबर डी यानी कि all of the mention is the correct answer, तो option number D is the correct answer, ठीक है। मेरा मेरा बेसिक पर्पस जो है वो आपको क्वेश्चन को समझाना है, ना कि रटाना, ठीक है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं कि the function of a float chamber in a carburettor is to supply the fuel to the nozzle at a constant volume head, constant pressure head, variable pressure head या नन ऑफ the mention. ये आपको कार्बोरेटर का ड्राइंग दिख रहा होगा जिसे हम फ्लोट कार्बोरेटर बोलते हैं। ये जो है ये कम्बशन चैम्बर है, कम्बशन चैम्बर नहीं, जो एक्चुअली में इसे फ्लोट चैम्बर बोलते हैं, ठीक है। तो फ्लोट चैम्बर में ये किसके ऊपर काम करता है, ये करता है आपका कांस्टेंट वॉल्यूम हेड पे, यानी कि option number A is a correct answer. ठीक है, अगले क्वेश्चन में चलते हैं कि the main metering system of a carburettor control the fuel feed for cruising, full throttle operation, all of the mention. तो मेन मीटरिंग सिस्टम जो रहता है वो कार्बोरेटर जो है क्या, क्या कंट्रोल करता है, वो करता है full throttle operation, full throttle operation और क्रूजिंग दोनों ऑपरेट करता है, यानी कि all of the mention, option number C. क्योंकि थ्रोटल कार्बोरेटर क्या करता है, जब हमें ज़्यादा फ्यूल चाहिए होता है तो ज़्यादा फ्यूल भी सप्लाई करता है, जब हमको कम फ्यूल चाहिए होता है तब भी कार्बोरेटर ही सप्लाई करता है, उसके हिसाब से एयर और फ्यूल का मिक्सचर बनाता है, यानी कि क्रूजिंग के टाइम में या थ्रोटल के टाइम में दोनों टाइम में हमें फ्यूल मिलता है। तो option number C is the correct answer हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है हमारे पास कि the main metering system of the carburettor consist of the fuel metering orifice through the which fuel is drawn from the float chamber, the main discharge, the passage leading to the idling system, and D all of the all of the mention, यानी कि ऑल ऑफ दिस। तो option number D is a correct answer. Question number six पे चलते हैं कि the throttle regulate the output of the engine by constant regulating, varying, increasing या नन ऑफ द मेंशन. क्या बोल रहा है कि द थ्रोटल रेगुलेट जो करता है वो इंजन, वो किसके थ्रू करता है, the quantity of the charge going into the cylinder, तो वो करता है आपका वेरिंग, वेरिंग द क्वांटिटी. क्या करता है कार्बोरेटर जो रहता है वो क्या करता है, आपका जो क्वांटिटी रहता है उसको वेरी कर देता है, किसको, फ्यूल की क्वांटिटी को। ठीक है, तो इसी इसी हिसाब से आप समझ सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन में आते हैं कि when crude oil is heated then which of the following hydrocarbon is given off first, kerosene, gasoline, paraffin, natural gas. यानी कि क्या बोल रहा है कि जैसे हम क्रूड ऑयल को लेते हैं ना, मान लीजिए आप यहाँ पे ऑयल रखें, एक बक्सा रखें, नीचे से आप हीट दे रहे हैं, ठीक है, बिल्कुल सही है। यहाँ पे आपने गैस रखा, मतलब आपने जो आप जब ज़मीन खोदने के बाद में क्या निकलता है, क्या निकलता है सबसे पहले क्रूड ऑयल। तो क्रूड ऑयल को जब आप हीट कर रहे हैं यहाँ पे कंटिन्यूस, तो सबसे पहले क्या निकलेगा, गैस निकलेगा। ठीक है, उस गैस को बोलते हैं नेचुरल गैस, यानी कि option number D is a correct answer. Question number eight पे आते हैं कि super charging is the process of supplying the intake air to the engine cylinder at a density equal equal to, less than, greater than या नन ऑफ दिस। तो ये काफ़ी ज़्यादा सिंपल है कि सुपर चार्जिंग क्या है, greater than the density of the surrounding atmosphere. तो option number C is a correct answer. Question number nine में आते हैं, ये आपका सुपर चार्जिंग के लिए जो हम इक्विपमेंट का यूज़ करते हैं उसको बोलते हैं सुपर चार्जर। और अगर सुपर चार्जर लगा हुआ है आपके इंजन में तो आपका इंजन कुछ इस तरह दिखता है। ठीक है, सुपर चार्जर के थ्रू फिर इनलेट होता है, फिर ये एग्जॉस्ट होता है, बाकी सब चेंज हो जाता है, सिर्फ और सिर्फ इनलेट चेंज होता है, बाकी सारा सिस्टम सेम रहता है। यानी कि इनलेट जो होता है वो सुपर चार्जर से होता है तो उसमें इनलेट काफ़ी ज़्यादा होता है। ठीक है, अगले क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है कि for maximum power generation the air fuel ratio for petrol engine for vehicle is the order of nine the ratio one, twelve the ratio one, fifteen the ratio one या एटीन द रेशियो वन। क्या बोल रहे हैं कि अगर हमको पेट्रोल इंजन से मैक्सिमम पावर जनरेशन चाहिए, यानी कि बहुत ही ज़्यादा पावर चाहिए, तो हमें कितना फ्यूल का ऑर्डर होना चाहिए, नौ, ट्वेल्व, फिफ्टीन, वन। तो जो फिफ्टीन द रेशियो वन है वो क्या बोलते हैं उसको, स्टोइकियोमेट्रिक रेशियो बोलते हैं ना। एक्चुअल में बोला जाए तो वो कितना होता है, fourteen point six the ratio वन, ये आपका स्टोइकियोमेट्रिक रेशियो होता है। पर मैक्सिमम पावर जनरेशन के लिए ट्वेल्व द रेशियो वन, यानी कि option number B is a correct answer. Question number ten में आते हैं कि the ratio of indicated thermal efficiency to the air standard efficiency is known as mechanical efficiency, overall efficiency, volumetric efficiency या रिलेटिव एफिशिएंसी। तो उस एफिशिएंसी को बोलते हैं relative efficiency. Option number D is a correct answer. Question number eleven में आते हैं कि the knock in diesel engine occurs due to instantaneous and rapid burning of the first part of the charge या instantaneous auto ignition of last part of the charge या delaying burning of the first part of the charge या reduction of the delay period. तो नॉक जो होता है वो आपका डीजल इंजन में नॉर्मल प्रोसेस होता है, तो वो कुछ इस तरह होता है। और जब नॉकिंग हो जाता है तो क्या होता है कि फ्यूल जो है ना अचानक से जो उसका कंबशन के बाद में इंजन के सिलेंडर के ऊपर में वाइब्रेशन होने लगता है, क्योंकि सडन जो साउंड क्रिएट होता है उस वाइब्रेशन की वजह से जो साउंड आता है उसको बोलते हैं नॉक। यानी कि नॉक मतलब क्या होता है, हाई साउंड आना, ठीक है, उसको ही नॉकिंग बोलते हैं। अगले क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि if one cylinder of a diesel engine receive more fuel than the others, then for that cylinder the exhaust will be smoky, piston ring would be the into the piston groove, engine start overheating या स्केवेंजिंग ऑक्योर्स। क्या बोल रहा है, जैसे मान लीजिए फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे सिक्स सिलेंडर इंजन लिया हूँ, ठीक है, छः सिलेंडर में अगर कोई मान लीजिए कोई एक ऐसा सिलेंडर है जो कि ज़्यादा एयर ले रहा है, ठीक है, one cylinder diesel engine receive more fuel, fuel fuel ले रहा है, मतलब एयर या फ्यूल कोई भी ले रहा है, तो उसके लिए क्या होगा, उसके लिए रीज़न होगा स्केवेंजिंग ऑक्योर्स, यानी कि उसमें बहुत जल्दी एयर जो है एग्जॉस्ट हो जा रहा है, इस वजह से उसको ज़्यादा एयर की ज़रूरत पड़ रही है। तो option number D is a correct answer. अगले क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है कि scavenging air in diesel engine means air use for combustion sent under pressure या फोर्स एयर फॉर कूलिंग सिलेंडर या burnt air containing product of combustion या air use for forcing burnt gases out of the engine cylinder during the exhaust period. तो option number D is a correct answer. तो स्केवेंजिंग ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है कि the reference fuel for knock rating for SI engine would include isooctane, alpha methyl naphthalene, normal octane aniline, isooctane and normal hexane या नॉर्मल हेप्टेन एंड आइसोऑक्टेन। तो एसआई के लिए क्या होगा, स्पार्क इग्निशन इंजन के लिए आइसोऑक्टेन एंड नॉर्मल हेप्टेन, यानी कि option number D is a correct answer. वहीं अगर सीआई के लिए बात करें, यानी कि कंप्रेशन इग्निशन इंजन के लिए, तो वो होता है आपका normal heptane and alpha methyl naphthalene, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए होता है उस केस में, पर यहाँ पे आइसोऑक्टेन नहीं होता, नॉर्मल हेप्टेन होता, ठीक है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है कि the brake power of a diesel engine keeping other parameter constant can be increase by. क्या बोल रहा है कि अगर हमको डीजल इंजन का ब्रेक पावर या ब्रेक पावर या ब्रेक इफिशियंसी अगर हमको बढ़ाना है और उसके लिए सारे पैरामीटर्स कांस्टेंट है, सिर्फ एक पैरामीटर को चेंज कर सकते हैं, तो कैसे बढ़ाएंगे? Decreasing the density of intake air, increasing the temperature of intake air, increasing the pressure of intake air या decreasing the pressure of intake air. तो अगर आप टेम्परेचर को बढ़ा देंगे तो इफिशियंसी क्या हो जाता है, टेम्परेचर बढ़ेगा, एयर का इफिशियंसी कम हो जाएगा। पर अपने को क्या करना है, इफिशियंसी बढ़ाना है, तो उस केस में प्रेशर बढ़ाना पड़ेगा, तो increasing the pressure of intake air, ठीक है। तो option number C is a correct answer.
ये आपका सिलेंडर है, ठीक है, नॉर्मल एसआई सिलेंडर को मैंने लिया है फॉर एग्जांपल के लिए, आप देख के समझ सकते हैं, इसके पार्ट्स के बारे में दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16 है कि engine piston are usually made of aluminium alloy. Aluminium, ठीक है, तो एल्यूमिनियम का सबसे बेसिक क्वालिटी क्या होता है कि एल्यूमिनियम बहुत ही ज़्यादा हल्का होता है। तो क्यों बनाते हैं फिर हम इंजन पिस्टन को एल्यूमिनियम से क्यों बनाएंगे, क्योंकि वो हल्का होता है, इज लाइटर होता है, ठीक है। अगर लाइटर ऑप्शन में नहीं है तो वियर इज लेस भी हो सकता है, क्योंकि उसमें जो वियर होता है वो काफ़ी कम होता है आयरन के कंपेरिजन में, ठीक है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 17 है कि during idling a petrol engine require lean, rich, chemical correct या नन ऑफ this mixture. क्या होता है कि ड्यूरिंग आइडलिंग के टाइम में पेट्रोल इंजन को, आइडलिंग मतलब क्या होता है, जब गाड़ी रुका हुआ रहता है, ठीक है, अगर आपकी गाड़ी रुकी हुई है उस पोजीशन को क्या बोलते हैं, आइडलिंग बोलते हैं। तो आइडलिंग के टाइम में जो पेट्रोल इंजन होता है वो रिच मिक्सचर चाहिए होता है, पर वहीं डीजल इंजन जो होता है वो लीन मिक्सचर में भी काम चल जाता है। लीन का मतलब क्या होता है कि एयर ज़्यादा है, फ्यूल कम है। रिच का मतलब क्या है, फ्यूल ज़्यादा है और एयर भी ज़्यादा है, दोनों ज़्यादा रहेगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 18 है कि the function of a distributor in a coil ignition system of IC engine is to distribute spark, to distribute power, to distribute current, to time to the spark. तो डिस्ट्रीब्यूटर कैसा होता है पहले मैं आपको वो दिखा दूँ। ये डिस्ट्रीब्यूटर होता है, ठीक है। तो डिस्ट्रीब्यूटर क्या काम करता है, ये डिस्ट्रीब्यूटर है, मेन सप्लाई लाइन रहता है, यहाँ से 1 2 3 4 5 पॉइंट लिया है, मतलब कौन कौन से लाइन में पहले स्पार्क होगा वो डिसाइड करता है, मतलब कि किस टाइम में होगा। तो टू टाइम द स्पार्क, किस टाइम किस पे स्पार्क होगा वो डिसाइड करता है आपका डिस्ट्रीब्यूटर। तो option number D is a correct answer, ठीक है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 19 है कि the air fuel ratio in petrol engine is controlled by controlling value, opening closing, governing, injection, carburation. तो ये काफ़ी ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन है कि एयर फ्यूल रेशियो किससे कंट्रोल करते हैं, वो कार्बोरेटर से करते हैं। तो उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, कार्बोरेशन, ठीक है। कार्बोरेशन किससे करते हैं, कार्बोरेटर से, और ये कार्बोरेटर का डायग्राम है, ठीक है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 20 है कि the specific fuel consumption per brake horse power for petrol engine. Petrol engine के लिए एस एफ सी अगर पूरा ना दे करके, स्पेसिफिक फ्यूल कंजम्पशन ना दे के सिर्फ एस एफ सी देना, तो भी आपको यही समझना है कि इसका मतलब होता है स्पेसिफिक फ्यूल कंजम्पशन, ठीक है। तो वो पेट्रोल इंजन के लिए कितना होता है, वो होता है पेट्रोल इंजन के लिए 0.25 के जी। तो option number C is a correct answer. अगले क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 21 है कि by higher octane number of spark ignition fuel it means that the fuel has higher heating value, higher flash point, lower volatility, longer ignition delay. अगर हायर ऑक्टेन नंबर है मतलब कि इसका मतलब क्या है कि फ्यूल जो है लॉन्गर इग्निशन डिले होगा, यानी कि उसमें इग्निशन का जो डिले होगा वो काफ़ी ज़्यादा लंबा होगा, ठीक है, अगर ऑक्टेन नंबर ज़्यादा है तो। क्वेश्चन नंबर 22 पे आते हैं कि in diesel engine the diesel fuel injected into the cylinder would burn instantly at about compressed air temperature of 250 degree, 500 degree, 1000 degree या 2000 डिग्री। तो डीजल इंजन में जो डीजल फ्यूल है वो सिलेंडर के अंदर में बहुत जल्दी बर्न हो जाता है, ठीक है। तो उस समय जो एयर का टेम्परेचर होता है वो कितना होता है, तो कंप्रेसर का टेम्परेचर जो है वो लगभग 1000 डिग्री सेंटीग्रेड पहुंच जाता है। अगर एक्चुअल बात करें तो वो होता है 1100 डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 23 है कि in petrol engine the mixture has the lowest pressure. जो पेट्रोल एंड एयर का जो मिक्सचर होता है जो कार्बोरेटर के बाद जो पहुंचता है उसका लोवेस्ट प्रेशर कहाँ पे होता है। पहला आता है लोवेस्ट टेम्परेचर, लोवेस्ट प्रेशर, दोनों पता होना चाहिए। तो लोवेस्ट टेम्परेचर जो होता है वो होता है बिगनिंग ऑफ सक्शन स्ट्रोक में, ठीक है। पर लोवेस्ट प्रेशर जो होता है वो होता है एंड ऑफ सक्शन स्ट्रोक में, यानी कि सक्शन स्ट्रोक जब आपका एंड हो रहा होता है उस समय में जो प्रेशर होता है वो सबसे कम होता है, ठीक है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 24 है कि द एस एफ सी या the specific fuel consumption per brake horse power for diesel engine. इससे पहले पेट्रोल इंजन की बात करें तो कितना था, वो था 0.25 kg। वहीं अगर डीजल इंजन की बात करें तो वो होगा आपका 0.2 kg, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 25 है कि all heat engine utilise low heat value, high heat value, net calorific value या कैलोरिफिक वैल्यू ऑफ फ्यूल। तो all heat engine utilise low heat value of oil, यानी कि low heat value LHV, ठीक है। किस कोई भी हीट इंजन हो वो लो हीट वैल्यू को ही डिसाइड करता है, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन जो है क्यू फॉर यू, यानी कि क्वेश्चन फॉर यू। इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपको नीचे कमेंट करके बताना है, ठीक है। क्वेश्चन क्या है कि इन डीजल इंजन में fuel is ignited by spark injected fuel, heat resulting from compressing air that is supplied for combustion या इग्निशन। तो ये चार ऑप्शन है। राइट आंसर क्या होगा आप मुझे नीचे कमेंट करके बताइए। और आउट ऑफ 25 क्वेश्चन, ठीक है, टोटल कितने क्वेश्चन हमने बताए, 25। 25 में आप मुझे ईमानदारी से बताइए कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए, ठीक है। उसके बाद ही मैं आपके प्रिपरेशन को जज कर सकता हूँ, ठीक है। तो हमारा वीडियो ख़त्म हो चुका है और अगर आपको वीडियो पसंद आया हो और अगर आप NMDC का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो प्लीज़ हमारे YouTube Channel को ज्वाइन करके सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोज़ आप बिल्कुल भी मिस ना करें। और प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। फिर मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। तब।